बिस्मिल्लायरमानुराहिम, अस्तामलेकूम, स्टुडेंट्स, Microsoft Excel के एक नीव वीडियो लेक्चर के साथ मैं हुजैन, स्टुडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम फोटो वी लोकप को सीखेंगे, इस तरह आप फोटो को वी लोकप लगा सकते हैं, यह देखें, यहाँ पर मैंने कुछ employees का data लिखा हुए है, अगर मैं यहाँ पर employee का employee number चेंज करूँ, 156 employee number है, मैं 1651 था, तो मैं 1652 कर दूँ, enter करूँ, तो देखें, यहाँ से इसकी picture भी change हो रही है, employee की और नीचे से सारा data भी change हो रहा है, मैं एक पर फिर करता हूँ, इसको change 1650 किया, enter क तो यह देखें, यहाँ पर फिर picture change हो गई है, तो अगर आप चाहते हैं कि आप यह सीख लें कि किस तरह हम फोटो पर वी कुल वी लुक अप वाला formula लगाते हैं, तो इस वीडियो के last तक watch कीजिएगा, तो मैंने यहाँ पर एक example के लिए, यहाँ पर एक sheet बनाई हुई है, यहाँ पर हम इस formula को implement करके देखेंगे, यह हमारा data है, और यहाँ पर मैं चाहर हो कि जो picture सामने show हो, उस पर वी लुक अप लग जाए, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने इस photo को कर लेना, copy, see, इसको मैंने select किया, select करने के बाद आपने control CC को copy करना है, और इस cell में इसपने करना जएना है, इसको paste, paste करने के बाद मैं थोड़ा से इसको center में कर लेता हूँ, यह देखें, यह center में होगी है picture, तो इस picture में य जो car है, इसका name लिखा होया, इसका card one लिखा है आपने यहाँ पर card one लिख लेना है इसके बाद आपने इस picture को select करना है select करने के बाद आपने जाना है यहाँ से formula's में formula's में से यह देखें यहाँ पर define names आ रहा है इस पर आप click करें तो यहाँ पर देखें name manager आएगा आपने name manager पर klik करना है जैसे आप name manager पर klik करेंगे तो आपके पस name manager open हो जाएगा यहाँ से आपने new के button पर klik करना है new के button पर klik करने के बौद आपने यहाँ से name इसका रखडिएना कोई सा भी name रख सकते हैं मैं इसका p ic Christianity रख देता हूं इसका name यहां पर हमने करना है use formula, मैं इसको remove करता हूँ, यहां पर आपने लिखना है is equal to inbex index bracket start, इसके बाद आपने index में सबसे पहले जो value देनी है, वो आपने यह वाला data देना है जहां पर आपकी pictures पढ़ी रही है, यह मैंने pictures को select कर लिया और यहां पर data show हो गया, इसके बाद आपन करना है, यह वाला cell select, इसके बाद comma, इसके बाद आपने वो value select करनी है, जहां से आप इस name वाली value को match करना चाहरे हैं, वो मेरी value है, यह वाली, मैं इसको select किया, इसके बाद comma, इसके बाद आपने zero लिखना है, zero का मतलब होता है exact match, इसके बाद आपने brackets को close कर देना है, दो brackets लिखनी है आपने close वाली और okay कर देना है तो यह देखें यहां पर हमने एक name manager में अपना intersection operator को own कर लिए है आप मैं इसको close कर देता हूँ इसके बाद आपने क्या करना है आपने यह जो picture है इसको select करना है आपने करने के बाद यहां से formula bar में जाना है यहां पर आपने लिखना है is equal to pic जो हमने name लिखा हुआ था उसका pick लिखकर आपने करना enter जैसे ही आप enter करेंगे तो यहां से आपके पास picture थोड़ी सी change हो गया एक frame सा बन गया है तो अब हमारा यहां पर formula जो है flowers आगे हैं अगर मैं यहां पर लिखता हूँ बी एबी वाई baby enter करता हूँ तो यह देखें baby की picture आगए हैं और मैं c a r 2 करके enter करता हूँ तो यहां पर car 2 की picture आगए तो इस तरह आप वी लुक आप का formula जो है वो index match की मदब से आप pictures पर implement कर सकते हैं तो यहां पर मैं एक सबसे important बात आपको यह बता दूंकर जो 2007 version है उसमें यह जो photo look up वाला option है वो avail नहीं होता लेकिन जो latest versions आ रहे हैं 2013, 2016 उनमें आप इस formula को इस method को use कर सकते हैं I hope कि आपको photo look up की समझाई होगी अगर किसी चीज़ की समय ना ही हो तो वीडियो के नीचे comment जरूर कीजेगा thanks for watching this video